फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश पोएट Mary Howitt की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है the Spider and the Fly. इसे 1829 में पब्लिश किया गया था एक कलेक्शन में जिसका नाम था the New Year's Gift and Juvenile Souvenir. Friends, ये जो पोएम है ये थोड़ी लंबी है और इस पोएम में एक छोटी सी स्टोरी को बताया गया है। ये स्टोरी है एक Spider और एक Fly की, जैसा कि आप टाइटल पढ़कर समझ ही सकते हैं। फ्रेंड्स, स्पाइडर्स यानी जो मकड़े होते हैं वो आप जानते ही हैं कीड़े मकोड़ों को खा जाते हैं, और यहाँ जो Spider है वो इस Fly को यानी जो मक्खी है उसे अपने जाल में फंसाना चाहता है, चाहता है कि वो उसके जाल में फंस जाए ताकि वो उसका शिकार कर सके। और इसके लिए वो अपने चार्म्स को यूज़ करता है, फ्लैटरी यूज़ करता है, उस Fly की तारीफ़ करता है, उसकी ब्यूटी को डिस्क्राइब करता है, और अंत में ये जो Fly है ये उसके झांसे में आ जाती है, उसके जाल में फंस जाती है और इस तरह इस Fly की डेथ हो जाती है। इस पोएम की थीम भी कुछ ऐसी ही है, फ्लैटरी एंड seduction, यानी किस तरह जो Spider है वो झूठी तारीफ़ें करके अपने चार्म्स को दिखा करके इस Fly को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है और यही इस Fly की डेथ का कारण बन जाती है। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये एक फेबल है और साथ ही ये एक कॉमेडी जीना से बिलोंग करती है। फ्रेंड्स, Mary Howitt एक इंग्लिश पोएट थी जिनका जन्म हुआ था 12 मार्च 1799 में और उनकी डेथ हुई थी 30 जनवरी 1888 में। फ्रेंड्स, वो जानी जाती हैं हैंस क्रिश्चियन एंडरसन की टेल्स को ट्रांसलेट करने के लिए। हैंस क्रिश्चियन एंडरसन जो थे वो एक डैनिश ऑथर थे और उनकी स्टोरीज़ जो हैं वो चिल्ड्रन स्टोरीज़ हुआ करती थी जो बहुत फेमस थी, लेकिन वो अपने नेटिव लैंग्वेज में लिखते थे, डैनिश लैंग्वेज में लिखा करते थे, तो इसलिए उनकी प्लेज को, उनकी स्टोरीज़ को ये इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया करती थी। फ्रेंड्स, इनकी फेमस वर्क्स में Vignettes of American History, A Pleasant Life, Birds and Their Nests, ये सभी शामिल हैं, लेकिन ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं अपनी इसी पोएम के लिए The Spider and the Fly. तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। Will you walk into my parlour, said the spider to the fly. Friends, ये जो लाइन है ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर लाइन है, will you walk into my parlour. बहुत सारे बुक्स में, बहुत सारी एसेज और नॉवेल्स में इसका रेफरेंस लिया जाता है। यानी जो Spider है वो Fly से कहता है कि क्या तुम मेरे parlour में या मेरे इस छोटे से घर में अंदर आओगी, चल कर अंदर आओगी। It is the prettiest little parlour that ever you did spy. यानी ये जो मेरा parlour है ये सबसे प्यारा छोटा सा parlour है जो तुमने कभी आज तक देखा होगा, इससे खूबसूरत parlour तो हो ही नहीं सकता।
The way into my parlour is up a winding stair. और मेरे parlour में जाने का, मेरे घर में जाने का जो रास्ता है वो एक विंडिंग स्टेयर है, यानी गोल गोल घूमती हुई सीढ़ियों से है। फ्रेंड्स, ये गोल घूमती हुई सीढ़ियाँ क्या होंगी? तो जो Spider का वेब है, जो उसका जाल है, उसके बारे में यहाँ पे Spider बात कर रहा है। And I have many pretty things to show when you are there. और मेरे पास बहुत सारी प्यारी प्यारी छोटी सी चीज़ें हैं जो मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ एक बार जब तुम वहाँ पर आओगी, यानी एक बार मेरे parlour में आओ तब मैं दिखाता हूँ कि कितना ब्यूटीफुल है मेरा वो parlour, मेरा घर, और उसमें कितनी खूबसूरत चीज़ें हैं। लेकिन जो Fly है वो क्या कहती है? Oh no no said the little fly, to ask me is in vain. यानी जो Fly है, जो मक्खी है, वो कहती है कि अरे नहीं नहीं, मुझसे ये बात पूछना बेकार है, इन वेन है यानी बेकार है, मुझसे पूछने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। For who goes up your winding stair can never come down again. क्योंकि जो भी कोई तुम्हारे इस विंडिंग स्टेयर से, इस घूमती हुई सीढ़ियों से, इस जाल से ऊपर जाता है तुम्हारे उस parlour में, वो कभी नीचे नहीं आता है। यानी एक बार जो तुम्हारे घर जाता है वो कभी लौट कर बाहर ही नहीं आता है, तो मैं भी नहीं आऊँगी। I am sure you must be weary dear with soaring up so high. यानी जो Spider है वो कहता है कि मुझे पता है डियर कि तुम थक गई होगी, वियरी होगी, क्योंकि तुम बहुत समय से आसमान में ऊंचा उड़ रही हो, soaring up so high. Will you rest upon my little bed, said the spider to the fly. और क्या तुम मेरे इस छोटे से बिस्तर पर आकर के लेटोगी, आराम करोगी, क्योंकि तुम बहुत समय से उड़ रही हो तो थक गई होगी। आओ और मेरे घर चलो, मेरे बिस्तर पर थोड़ी देर आराम करो। There are pretty curtains drawn around, the sheets are fine and thin. अब आगे जो Spider है वो अपने घर को डिस्क्राइब कर रहा है कि मेरे घर में बहुत सारे प्यारे प्यारे कर्टेंस हैं, यानी पर्दे टंगे हुए हैं, और साथ ही जो शीट्स हैं, यानी जो बेड पर शीट्स बिछाए गए हैं, बेडशीट जो हैं वो बहुत फाइन है, बहुत प्रिटी हैं और साथ ही बहुत पतले हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हैं, बड़ा मज़ा आएगा तुम्हें। And if you like to rest a while I will snugly tuck you in. और अगर तुम चाहोगी कि थोड़ा देर वहाँ आराम करो तो मैं तुम्हें उस बेड पर सुला दूंगा और अच्छे से तुम्हें वो शीट उड़ा दूंगा, यानी तुम्हें बिल्कुल कंफर्टेबल फील होगा अगर तुम यहाँ आना चाहोगी तो। Oh no no said the little fly, for I have often heard it said. यानी जो Fly है, जो मक्खी है, वो कहती है कि अरे नहीं नहीं, मैंने ये बहुत बार पहले भी सुना है, they never never wake again who sleep upon your bed.
कि जो कोई भी तुम्हारे बेड में सोता है, तुम्हारे बेड पर जाके जो कोई भी तुम्हारे घर में सोता है, वो कभी भी दोबारा नहीं जागता है। यानी तुम्हारे घर जो जाता है वो कभी वापस नहीं आता है, तुम्हारे बेड पर जो सोता है वो कभी जागता नहीं है। तुम डेंजरस हो और मैं तुम्हारे पास नहीं आने वाला, इसलिए मुझे यहाँ पर अट्रैक्ट करने की कोशिश मत करो। Said the cunning spider to the fly, dear friend what shall I do. और अब ये जो कनिंग Spider है, यानी जो धूर्त Spider है, ये उस फ्लाई से, उस मक्खी से कहता है कि my dear friend, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। To prove the warm affection I have always felt for you. क्या करने के लिए? तो मेरे मन में तुम्हारे लिए जो अफेक्शन है, जो प्यार है, जो फिक्र करता हूँ मैं तुम्हारी, उसे प्रूव करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। I have within my pantry good store of all that's nice. यानी मेरे पैंट्री में, मेरे जो किचन है उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बड़ी अच्छी हैं खाने के लिए, तो तुम भी चाहो तो उसे आकर के खा सकती हो। I am sure you are very welcome, will you please to take a slice. और मुझे पता है कि तुम बिल्कुल welcome हो, तुम कभी भी मेरे किचन में आ सकती हो, तो क्या तो तुम मेरे किचन में आओगी और एक स्लाइस लेना चाहोगी, कुछ खाना चाहोगी, क्योंकि मेरे किचन में तो खाने का बहुत सारा सामान है। ओ no no said the little fly, kind sir that can not be. यानी नहीं नहीं डियर सर, यहाँ पे Spider को जो फ्लाई है वो सर कह रही है कि नहीं नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता। I have heard what's in your pantry and I do not wish to see. यानी मैंने सुना है कि आपकी पैंट्री में, आपके किचन में जहाँ आप खाना रखते हैं वहाँ क्या है, और मुझे उसे देखने का कोई शौक़ नहीं है। यानी एक Spider के किचन में क्या होगा, जितने भी इंसेक्ट्स उसके जाल में फंसे हैं उनकी डेड बॉडीज़ होगी। तो जो फ्लाई है वो कहती है कि मुझे पता है आपके पैंट्री में क्या है और मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है कि मैं जा कर के उन चीज़ों को देखूं। Sweet creature said the spider, you are witty and you are wise. अब जो Spider है वो और ज़्यादा फ्लैटरी कर रहा है और मक्खन लगा रहा है फ्लाई को और कहता है कि प्यारे क्रिएचर, तुम जो हो बहुत समझदार हो और तुम्हारे दिमाग बहुत तेज़ काम करते हैं, यानी तुम बहुत ज़्यादा समझदार हो, बिल्कुल वाइज हो। How handsome are your gauzy wings, how brilliant are your eyes. और तुम्हारे ये जो चमकीले पंख हैं ये कितने सुंदर हैं, कितने हैंडसम हैं, और जो तुम्हारी आँखें हैं वो कितनी ब्रिलियंट हैं, कितनी बड़ी बड़ी और शाइनी हैं। यानी अब जो Spider है वो फ्लाई के फिजिकल अपीयरेंस की तारीफ़ कर रहा है कि फ्लाई जो है वो देखने में कितनी सुंदर है।
I have a little looking glass upon my parlour shelf, यानी मेरे घर में जो शेल्फ है मेरे पार्लर में, उसमें एक आईना है, लुकिंग ग्लास है यानी आईना है, तुम उसमें खुद को देख सकती हो। If you will step in one moment dear, you shall behold yourself, यानी अगर तुम एक कदम बढ़ा करके मेरे घर आओगी और वहाँ जाओगी तो तुम खुद को उस आईने में देख सकती हो और तब तुम्हें पता चलेगा कि मैं सच कह रहा हूँ, तुम सचमुच बहुत ब्यूटीफुल हो। I thank you gentle sir, she said, for what you are pleased to say. अब जो फ्लाई है वो अभी भी Spider की बातों में नहीं आ रही है और कहती है कि thank you sir, आप बहुत अच्छे हैं और जो आप कह रहे हैं ये सुनकर भी मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, लेकिन and bidding you good morning now, I will call another day, यानी मैं आपको गुड मॉर्निंग कहना चाहती हूँ और इसी के साथ मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ, किसी और दिन मैं आऊँगी। I will call another day, यानी मैं किसी और दिन आऊँगी, आज तो मैं आपके घर नहीं आने वाली। The Spider turned him round about and went into his den. अब ये जो Spider है वो पीछे घूम गया और अपने डेन में, जिसे वो अपना पार्लर कह रहा था, अपना घर कह रहा था, उसके अंदर चला गया। For well he knew the silly fly would soon be back again, क्योंकि वो ये बात अच्छी तरह से जानता था कि वो जो सिली फ्लाई है, जो बेवकूफ़ मक्खी है, वो वापस आएगी, वो रह ही नहीं सकती है उससे दूर। इतनी उसकी तारीफ़ कर दी Spider ने कि अब तो वो मक्खी चाह के भी उससे दूर नहीं जा सकती है। So he wove a subtle web in a little corner sly. तो इसलिए उस Spider ने एक वेब बुना, एक जाल बुना बहुत ही अच्छे से और उसे एक कोने में छुपा करके उसे बनाया ताकि जो मक्खी है वो उसे देख ना पाए। And set his table ready to dine upon the fly, और साथ ही उसने अपना टेबल सेट किया ताकि वो उस मक्खी को, उस फ्लाई को पकड़कर उसे खा सके। यानी ये जो Spider है बहुत कनिंग है और इसके माइंड में सिर्फ एक ही बात है कि कैसे ये उस फ्लाई का शिकार करे। Then he came out to his door again and merrily did sing. और इसके बाद वो जो Spider था वो अपने दरवाजे से बाहर आया और बड़े ही प्यार से उसने एक गाना गाना शुरू किया खुश होकर के। Come hither hither pretty fly with the pearl and silver wing. यानी गाना क्या गा रहा था वो Spider की, यहाँ आओ यहाँ आओ प्यारे मक्खी, जिसकी जो पंख हैं वो मोतियों की तरह हैं और साथ ही सिल्वर की तरह यानी चांदी की तरह शाइन करते हैं। यानी जो फ्लाई है उसे एक तरह से प्रेज कर रहा है, फ्लैटर कर रहा है कि इतनी खूबसूरत मक्खी है, कितने सुंदर पंख हैं इसके।
Your robes are green and purple, there's a crest upon your head. और जो तुम्हारे रोब्स हैं, यानी जो तुमने कपड़े पहने हैं, वो ग्रीन और पर्पल कलर के हैं, और साथ ही तुम्हारे सिर पर एक क्रेस्ट है, एक छोटा सा ताज है। फ्रेंड्स, मक्खियाँ तो कपड़े नहीं पहनती, यहाँ जो रोब्स हैं वो मक्खी के बॉडी का कलर है। मक्खियाँ जो होती हैं वो ग्रीन और पर्पल कलर की होती हैं। तो यहाँ पर Spider उसकी तारीफ़ कर रहा है कि अरे तुम्हारे कपड़े जो शाही कपड़े हैं वो तो बड़े खूबसूरत हैं, तुम्हारे सिर पर तो एक ताज भी है, और तुम्हारे जो पंख हैं उनमें तो मोती जड़े हैं, सिल्वर लगे हैं। And your eyes are like the diamond bright, but mine are dull as lead. और जो तुम्हारी आँखें हैं वो किसी डायमंड की तरह ब्राइट हैं, चमकीली हैं, और जो मेरी आँखें हैं वो तो डल हैं, बिल्कुल लीड की तरह। लीड फ्रेंड्स एक मेटल होती है जो बहुत डल होती है, बिल्कुल शाइन नहीं होता। तो यहाँ पर Spider जो है वो खुद को कंपेयर कर रहा है Fly से कि Fly तो बड़ी खूबसूरत है, बड़ी ब्यूटीफुल आँखें हैं उसकी, लेकिन Spider की आँखें बड़ी बेकार हैं। Alas alas how very soon this silly little fly, यानी जो पोएट हैं वो दुख के साथ कह रही हैं कि कितने दुख की बात है कि इतनी जल्दी ये जो छोटी सी बेवकूफ़ सी मक्खी थी, hearing his wily flattering words came slowly flitting by. और उस मक्खी ने जैसे ही इस Spider की बातें सुनी जो कि बहुत फ्लैटरिंग थी, उसकी तारीफ़ कर रही थी, वो धीरे धीरे उस Spider के पास आ गई। यानी उसे पता है कि वो Spider डेंजरस है, लेकिन अपनी तारीफ़ सुनकर उस पर कंट्रोल नहीं रहा और वो और भी ज़्यादा तारीफ़ें सुनने के लिए उस Spider के पास आ गई। With buzzing wings she hung aloft and then near and nearer drew. और जो उसके बजिंग विंग्स थे, यानी फ्रेंड्स आपने देखा होगा मक्खियाँ जब उड़ती हैं तो उनके पंखों के फड़फड़ाने की जो आवाज़ होती है, तो उसी बजिंग साउंड के साथ वो आगे बढ़ी और धीरे धीरे और पास आने लगी, nearer and nearer drew, thinking only of her brilliant eyes and green and purple hue. और वो सिर्फ क्या सोच रही थी तो अपने ब्रिलियंट आइज़ के बारे में, अपनी खूबसूरत आँखों के बारे में, और जो उसके शरीर में जो ग्रीन और पर्पल कलर था जो उसे और ब्यूटीफुल बना रहा है, बस इसी के बारे में वो Fly सोच रही थी। Thinking only of her crested head, poor foolish thing at last. और फिर क्या सोच रही थी तो अपने सिर के बारे में, कैसे मेरा सिर जो है वो बिल्कुल एक मुकुट की तरह है, और कितनी बेवकूफ़ थी वो, पुअर फूलिश थिंग, यानी बेचारी बेवकूफ़ मक्खी। एट लास्ट, आखिरकार, up jumped the cunning spider and fiercely held her fast. तो उस Spider ने, Spider ने एक जंप लगाया, यानी अभी तक तो Spider अपने वेब में था, लेकिन जैसे ही जो मक्खी थी उसके पास आई, उस Spider ने एक जंप लगाया and fiercely held her fast, और उसे कस कर पकड़ लिया ताकि वो मक्खी उड़ कर ना भाग सके।
He dragged her up his winding stair into his dismal den. और फिर उसने क्या किया, उसने उस मक्खी को ड्रैग करके, खींचते हुए, घसीटते हुए अपने उन गोल सीढ़ियों से, उस वेब से ऊपर ले गया अपने डेन में, अपने उस घर में जहाँ वो तब से उस मक्खी को आने के लिए इनवाइट कर रहा था। Within his little parlour, but she never came out again. अपने उस लिटिल पार्लर में, उस छोटे से घर में, लेकिन वो दोबारा कभी बाहर नहीं आई। फ्रेंड्स, ये बात तो उस फ्लाई ने खुद ही कही थी कि जो भी तुम्हारे घर जाता है वो बाहर नहीं आता। अब चूंकि वो फ्लाई भी अंदर चली गई, Spider उसे घसीटता हुआ ले गया, तो वो फ्लाई भी कभी बाहर नहीं आई। और आप समझ ही सकते हैं फ्रेंड्स कि Spider ने उस फ्लाई को खा लिया, वो उसका डिनर बन गई। अब फ्रेंड्स, ये जो लास्ट स्टैंजा है इसमें पोएट जो हैं वो कुछ विजडम वर्ड्स यानी कुछ अच्छी बातें हमें समझा रही हैं, एक तरह से बता रही हैं कि ये पूरी पोएम से हमें क्या सीख मिलती है। And now dear little children who may this story read. तो पोइट क्या कहती हैं कि और अब मेरे प्यारे बच्चों जिन्होंने भी इस कहानी को पढ़ा, to idle silly flattering words I pray you never give heed. तो मैं इस बात के लिए प्रे करती हूँ, प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी जो फ्लैटरिंग वर्ड्स होते हैं, जो झूठी बातें होती हैं, जो बेवजह आपकी तारीफ़ करते हैं, जिन्हें और कोई काम नहीं होता, ऐसी बातों से, ऐसे वर्ड से आप लोग दूर रहेंगे और उन पर कभी ध्यान नहीं देंगे। Unto an evil counsellor close heart and ear and eye. और ना ही आप ध्यान देंगे एक ईविल काउंसलर पर, यानी एक ऐसे आदमी पर जो कि आपको एडवाइस दे लेकिन वो एडवाइस क्या हो, आपके लिए सही नहीं हो, एक ईविल काउंसलर हो। और आपको भले ही उसकी बातें अच्छी लगेंगी, आपको लगेगा कि वो आपके लिए सही सोच रहा है, आपके हार्ट के बारे में, आपके आँखों के लिए, आपके सुनने के लिए, सब कुछ के लिए वो बातें सही हैं, लेकिन आपको उसकी बातें नहीं सुननी हैं। And take a lesson from this tale of the spider and the fly. और आप एक लेसन सीखिए, एक सबक सीखिए इस कहानी से, इस टेल से, जो किसकी है, Spider की और फ्लाई की। और फ्रेंड्स, यहीं पर ये पोएम ख़त्म हो जाती है। पोएम भले ही थोड़ी लंबी है लेकिन बहुत ही सिंपल है और बहुत अच्छी सीख देती है कि दूसरों की फ्लैटरी में अगर हम अपना सुध-बुध खो देंगे, उस पर ध्यान देंगे, तो क्या होगा, ये हमारे डाउनफॉल का कारण बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी Mary Howitt की poem the spider and the fly.